नमस्कार साथियो नई वीडियो में आपका स्वगत है दोस्तो आज जो बैटक थी यानि कि केविनेट बैटक उसमें फैंसला हुगा है पैंसन करमचारी को मिलेगी यानि कि 10 साल की नौकरी वेदी कोई करमचारी करता तो उसको भी पैंसन मिलेगी हो रही है एक अप्रेल होगी तो समस्त करमचारी देखें और दोस्तो यह बैटा को चुकिए इसका फैंसला हम आपको इस वीडियो को माध्यम से बता रहे है इसका पूरा जो रिजल्ट है यानि कि क्या फैंसला हुआ है विस्तार से अगली वीडियो में बात करेंगे और इस पर टिपड़ी आना बाकी है विजय कुमार बंदूज की तो वो भी हम आपको दिखाएंगे तो आप हमरे से जोड़ना ना भूलें सब्सक्राइब और बैल के आइकन को प्रेसर के दोस्तों नीचे कमेंड लोकस में अपनी पर्दिक करिया जरूल दें फिडिको लाइक से जरूल करने तो करेगा उसे पूरी पैंसन मिलेगी UPS इसकीम से 23 लाग केंद्रिय करमचारी को फाद होगा यह इसकीम एक अप्रेल 25 से लागू की जाएगी केंद्रिय सूचना प्रसान मंतरी अस्वनी बिश्णम ने केविनेट की बैटक से जूरी जांकरी देते हुए का है कि 10 साल सर्विस करने वाले को 10,000 रुपे की पैंसन मिलेगी करमचारी की सेवा के दोरान अगर मौत हो जाती है तो उनकी पत्नियों को 60% पैंसन दी जाएगी सरकार ने का कि उसके पैंसले को राज सरकार भी लागू कर सकती है करमचारी के और इस स्कीम का बाहर नहीं पड़ेगा 12 महीने के सरकार ने का है कि अगर किसी करमचारी ने नियुमतम 25 साल तक काम किया तो रिटार्डमेंट से पहले आकरी 12 महीने के ओसत बेतन का कम से कम 50 फीदी पैंसन की रूप में मिलेगा यानि कि मान लेते हैं कि आपके 25 साल होगा रिटार्डमेंट होने वाला है तो एक साल आनि 12 मही महीने में हो सकता कि पहले महीने में आपका बेतन है और 12 महीने में बढ़ जागा तो जो आपका ओसत होगा मान लीजिए 12 महीने का 1ग9 बेतन जोड़ते हैं तो 12 लाग हो रहा है मान लोग कम जादा है तो आपका दस लाग होता है दस लाग का ओसत का पचास परसेंट पाच लाग रुपे होगा इतनी पैंसन इसमें बताई जा रही है अगर किसी पैंसन दाता की मौत होती है तो उसके परिवार को मृत्यू के वक्त मिलने वाली पैंसन का साथ फिश्दी हिस्सा मिलेगा एनपीज बालो एनपीज बालों को यूपीज में जाने का विकलप मिलेगा यच उन सभी पर लागूं भी होगा जो एनपीज दिया की सेवा नुर्थ होया या सेवनृत होने बाले हैं सरकार इसके लिए वकायदा एरियर का बुक्तान भी करेगी जो करमचरी दोयर चार से रिटार्ड हुए हैं उनको भी इसका लाब मिलेगा हर छे मैने की सेवा के बदले मासिक बेतन यान की बेतन प्लस डिये का दसबा इससा जोड़का रिटार्डमेंट पर मिलेगा कॉन्गरेस ने जब OPS की बात की थी तो उनके अपने नेताओं में मतमीत थे कॉन्गरेस के लोगसवा चुनाव गुषा पत्र में OPS का वादा नहीं था PM ने चुनावी राजनीती से उपर उठकर हमेशा फैंसले किये हैं इसका चुनाव से संब्द नहीं है तो चुनाव आयूक का बिसे इसमें नहीं आता है और दोस्तो इस फैंसले की कॉपी आती है तो डिटेल में हम इस पर बात करेंगे कि आखिर क्या है फैंसला अबार दोस्तों आता है